Hi guys, good morning all of you. आप सब अच्छे होंगे, घर पर सुरक्षित होंगे, ऐसी आशा के साथ आज मैं एक स्पेसिफिक टॉपिक जंतु कार्य की या मानव कार्य की या एनिमल फिजियोलॉजी से एक टॉपिक मैंने पिक किया है, एक्सक्रीटरी सिस्टम, उत्सर्जन तंत्र। तो उत्सर्जन तंत्र से परीक्षा में कौन-कौन से सवाल पूछे जा सकते हैं, आप इन सवालों के माध्यम से पूरे चैप्टर की स्टडी हो जाएगी आपको। आपको फिर अलग से चैप्टर पूरा देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी अगर आप इन क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से देख लेंगे, क्योंकि मैं यहां पर एक-एक क्वेश्चन को कंसेप्ट के साथ में एक्सप्लेन करूंगा। तो हम चलते हैं क्वेश्चंस के ऊपर। फर्स्ट क्वेश्चन है, यहां पर यदि हम लोग बात करें कि फर्स्ट क्वेश्चन है, यहां पर बात करेंगे निम्न में से कौन सा अंग पूर्ण उत्सर्जी अंग है? वृक्क, नेफ्रॉन, ग्लोमेरुलस, मैल्पीगी कार्पसल्स। देखिए मित्रों, किडनी जो है इसको हम पूर्ण उत्सर्जी अंग कहेंगे। क्यों? क्योंकि नेफ्रॉन जो है वो किडनी या वृक्क की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है। ग्लोमेरुलस जो है वो नेफ्रॉन का ही एक भाग है, और मैल्पीगी कार्पसल्स भी कह दीजिए, ये भी इसी का भाग है। यदि आप लोग यहां पर बात करें, अगर हम एक सिंपल से डायग्राम के द्वारा देखें तो ये जैसे किडनी है, वृक्क, और यदि आप इस वृक्क में देखें यहां पर ये पिरामिड्स हैं, मेडुला भाग जो है अनेक छोटे-छोटे पिरामिड्स में बटा हुआ रहता है। परिधि भाग जो है इसको हम लोग यहां पर कॉर्टेक्स कहते हैं। परिधि भाग जो है वो कॉर्टेक्स कहलाता है। और ये यहां पर अगर बात करें तो मेडुला, और यहां पर अगर आप लोग देखें तो ये जो मेडुला भाग में जो पिरामिड्स हैं, इन पिरामिड्स के अंदर और कॉर्टेक्स भाग के अंदर नेफ्रॉन पाए जाते हैं। ये जो नेफ्रॉन है ये वृक्क की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई होती है। परीक्षा का सवाल पूछा गया है निम्न में से कौन सा अंग पूर्ण उत्सर्जी अंग है, तो यहां पर सही आंसर जो है वो किडनी होगा और आंसर क्या आएगा, वन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन है, यूरिया का संश्लेषण होता है। तो यूरिया का संश्लेषण शरीर में कहां पर होता है? तो मित्रों आप कुछ चीजें समझ लीजिए कि हमारे शरीर के अंदर नाइट्रोजनी अपशिष्ट पदार्थ का उत्सर्जन उत्सर्जन कहलाता है। अब ये नाइट्रोजनी अपशिष्ट पदार्थ कैसे बनते हैं? प्रोटीन के टूटने से अमीनो अम्ल बनेगा, अमीनो अम्ल के डीएमिनेशन के कारण अमोनिया का निर्माण होगा। ये जो अमोनिया है, ये अमोनिया अत्यधिक विषैला पदार्थ है। जलीय जंतु तो क्या करते हैं, अमोनिया का उत्सर्जन कर देते हैं शरीर से, इसलिए उनका उत्सर्जी पदार्थ अमोनिया हो गया। लेकिन मनुष्य का, यदि मनुष्य के रेफरेंस में बात करें तो अमोनिया यूरिया में परिवर्तित होगी, और अमोनिया चूंकि एक विषैला पदार्थ है, इसको यूरिया के अंदर परिवर्तित करने का कार्य जो है वो लीवर के अंदर होगा। और यहां पर जो चक्र काम आता है उस चक्र को कहते हैं ओर्निथीन चक्र, या इसी को कहते हैं यूरिया चक्र, या इसी को बोलते हैं क्रेब्स हेंसलिट चक्र। तो ऑर्निथिन चक्र कह दीजिए, यूरिया चक्र कह दीजिए, क्रेब्स हेंसलिट चक्र कह दीजिए। तो अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित करने का स्थान तो है लीवर, यानी कि यकृत, और या जिसको जिगर भी कहते हैं, और जिस साइकिल के द्वारा, जिस चक्र के द्वारा परिवर्तन होता है, ऑर्निथिन चक्र, यूरिया चक्र या क्रेब्स हेंसलिट चक्र के नाम से जानते हैं। तो यहां पर <coughs> वृक्क, फेफड़े, यकृत, अग्नाशय, तो सही आंसर क्या होगा? तीन नंबर, यानी कि यकृत के अंदर यूरिया का संश्लेषण होता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है अमोनिया का यूरिया में परिवर्तन। अभी थोड़ी देर पहले हमने बात किया कि अमोनिया का यूरिया में परिवर्तन जो है वो कहां पर होगा? वृक्क के अंदर होगा। यह सवाल का पैटर्न है, एग्जाम में सवाल किस रूप में पूछा जा सकता है, मैंने आप लोगों को लास्ट क्वेश्चन के अंदर ब्रीफ में सारी चीजें एक्सप्लेन की है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। बात वही क्वेश्चन आ गया, क्रेब्स हेंसलिट चक्र वृक्कों में मूत्र सृजन के लिए होता है, गलत। वृक्कों में यूरिया संश्लेषण के लिए होता है, गलत। किडनी के अंदर या वृक्क में यूरिया का निर्माण नहीं होता। कोशिकाओं में ऊर्जा उत्पादन बिल्कुल गलत। यकृत में यूरिया संश्लेषण में प्रयुक्त होता है, बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
सामान्यतः उत्सर्जी नलिकाओं में बहते हुए निस्यंदन से किसका पूरा पुनर्अवशोषण हो जाता है? देखिए, अगर हम लोग बात करें कि जैसे ये फॉर एग्जाम्पल के लिए कि नेफ्रॉन है, हम लोग सब जानते हैं नेफ्रॉन जो है किडनी की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई होती है। यहां पर नेफ्रॉन की बात करें तो नेफ्रॉन में ये यू आकार की नली मैंने बनाई है, इसको हेनले लूप कहते हैं। ये समीपस्थ कुंडलित नलिका है, ये हेनले लूप है, ये यहां पर दूरस्थ कुंडलित नलिका हो गई, और यहां पर ये संग्रह नलिका, और संग्रह नलिका ये एक कॉमन या मैं कह सकता हूं कि कॉमन कलेक्टिंग डक्ट या जिसको सामान्य संग्रह नलिका भी कहा जा सकता है। और यदि इसके अंदर अगर आप लोग देखें यहां पर ये अभिवाही धमनी, ये अपवाही धमनी, यहां से ब्लड अंदर आएगा, यहां से ब्लड बाहर जाएगा, और यहां पर अभिवाही धमनी के कर, अब ये अनेक छोटी छोटी रुधिर केशिकाओं में विभाजित हो जाती है। रुधिर केशिकाएं मिलकर अपवाही धमनी बनाते हैं, और रुधिर केशिकाओं का ये जो जाल है, इस जाल को कहते हैं ग्लोमेरुलस, और ये प्यालेनुमा रचना बोमन कैप्सूल कहलाती है, और इन दोनों को मिलाने पर मेलपीजियन बॉडी का निर्माण होता है। ये समीपस्थ कुंडलित नलिका पीसीटी, ये यहां पर हेनले लूप हो गया। हेनले लूप का अगर मैं इसकी बात करूं तो ये अवरोही भुजा, ये आरोही भुजा, और ये कहलाता है डीसीटी भाग, और ये कहलाएगा यहां पर कलेक्टिंग डक्ट या संग्रह नलिका, और ये कहलाती है कॉमन कलेक्टिंग डक्ट, यानी कि कॉमन कलेक्टिंग डक्ट या सामान्य संग्रह नलिका, और इसी को कहते हैं डक्ट ऑफ बेलिनी। ये डक्ट ऑफ बेलिनी, बेलिनी की नलिका भी कहलाती है। अगर आपसे कोई ये पूछे कि क्या बेलनी की नलिका नेफ्रॉन का भाग है, बिल्कुल नहीं होता। नेफ्रॉन जो है वो आपका दूरस्थ कुंडलित नलिका तक का भाग है। फिर हम आगे देखें, सवाल है सामान्यतः उत्सर्जी नलिकाओं में बहते हुए निस्यंदन में किसका पुनर्अवशोषण होता है? तो देखिए पीसीटी भाग से यहां से ग्लूकोज का पुनर्अवशोषण 100% हो जाता है। तो अब ऑप्शन में दिया हुआ है ग्लूकोज, जल, जल जो है लगभग 75 टू 80%, लवण, यूरिया, तो इनका 100% अवशोषण नहीं होता, लेकिन ग्लूकोज का 100% अवशोषण हो जाता है। तो सही आंसर होगा ग्लूकोज। अगले प्रश्न पर चलते हैं।
समीपस्थ एवं दूरस्थ कुंडलित नलिकाएं किस संरचना का भाग है? अभी पहले वाले क्वेश्चन में मैंने आपको नेफ्रॉन का चित्र बनाकर बताया था कि नेफ्रॉन के अंदर चलते हैं। नेफ्रॉन बिल्कुल सही बात है, ये किसका भाग है? ये यहां पर आप लोग बताएंगे ये किसका भाग है? ये नेफ्रॉन का भाग है। अंडवाहिनी ये प्रजनन तंत्र का, मादा प्रजनन तंत्र का भाग है। सीकम ये आहार नाल का भाग है। शुक्रवाहिनी ये नर प्रजनन तंत्र का भाग है। तो ये आंसर गलत है, सही आंसर क्या होगा? नेफ्रॉन होगा। अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि कीटों का प्रमुख उत्सर्जी पदार्थ है। देखिए कीट जो है वो डेजर्ट, मरुस्थलीय जंतुओं में इनको शामिल कर लिया जाता है, क्योंकि सामान्यतः ऐसा माना जाता है कीट जहां पर पाए जाते हैं वहां पर जल का अभाव रहता है और ये अपने आप को शरीर के अंदर जल का संरक्षण करने के लिए इनके अंदर मुख्य उत्सर्जी पदार्थ जो है वो यूरिक अम्ल का निर्माण होता है। यूरिया मनुष्य का उत्सर्जी पदार्थ है। अगर आप यूरिया की बात करें तो यूरिया मनुष्य का उत्सर्जी पदार्थ है, अमोनिया जलीय जंतुओं का उत्सर्जी पदार्थ है, ग्वेनिन मकड़ियों का उत्सर्जी पदार्थ है, जबकि यूरिक अम्ल जो है ये आप लोग बताएंगे ये कीटों का उत्सर्जी पदार्थ है। तो कीटों का उत्सर्जी पदार्थ क्या होगा? यूरिक अम्ल होगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगले प्रश्न पर बात करें, प्रश्न है पक्षियों का उत्सर्जी पदार्थ होता है। देखिए पक्षी जो है ये अपने शरीर में जल का संरक्षण करने के लिए इनको अपना, चूंकि पक्षियों को पर्याप्त मात्रा में जल उपलब्ध नहीं हो पाता और ऐसी परिस्थिति में ये अपने शरीर के अंदर, चूंकि ये वायु के अंदर रहते हैं, उड़ते हैं हवा में, तो वहां पर जल की कमी रहती है। जल की कमी को पूरा करने के लिए तो जल का अत्यधिक मात्रा में संरक्षण करना है तो यहां पर यूरिक अम्ल का निर्माण होगा। आंसर इसमें तीन नंबर का ऑप्शन यहां पर सही होगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। जल आवश्यक लवणों तथा अन्य लाभदायक पदार्थों का पुनर्अवशोषण मुख्य रूप से होता है। देखिए प्रश्न है कि जल आवश्यक लवणों तथा अन्य लाभदायक पदार्थों का, देखिए नेफ्रॉन का जो समीपस्थ कुंडलित नलिका भाग है उसमें सर्वाधिक पुनर्अवशोषण की क्रिया पाई जाती है। तो सर्वाधिक पुनर्अवशोषण जो है वो समीपस्थ कुंडलित नलिका भाग में होगा। हेनले लूप में तो यहां पर जल का पुनर्अवशोषण होता है। हेनले लूप में अगर आप लोग बात करें तो हेनले लूप के अंदर यहां पर आप लोग बताएंगे यहां पर जल का पुनर्अवशोषण होता है। जल के अलावा यहां पर सोडियम क्लोराइड का भी पुनर्अवशोषण होता है।
समीपस्थ कुंडलित नलिका की बात करें तो समीपस्थ कुंडलित नलिका में एमिनो एसिड का पुनर्अवशोषण होता है, जल का पुनर्अवशोषण होता है, ग्लूकोज का पुनर्अवशोषण होता है, फैटी एसिड का पुनर्अवशोषण होता है। यहां पर फॉस, यहां पर अगर हम लोग बात करें कि आपका कैल्शियम आयन ले लीजिए, आप लोग सोडियम आयन ले लीजिए, क्लोराइड आयन ले लीजिए, पोटेशियम आयन ले लीजिए, आप यहां पर बाइकार्बोनेट आयन ले लीजिए, इत्यादि का यहां पर पुनर्अवशोषण होता है। जबकि दूरस्थ कुंडलित नलिका पर अगर हम लोग बात करें तो जल और इसके अलावा सोडियम क्लोराइड का पुनर्अवशोषण होता है। तो यहां पर सही जो आंसर आएगा वो आएगा समीपस्थ कुंडलित नलिका। अगला प्रश्न, हेनले के लूप में इनमें से किसका पुनर्अवशोषण नहीं होता? तो देखिए हेनले के लूप में अगर हम लोग बात करें में से किसका किसका पुनर्अवशोषण होता है, नहीं होता, मैं गलत बोल गया। सवाल है हेनले के लूप में इनमें से किसका पुनर्अवशोषण होता है, यानी किसका रीअब्जॉर्प्शन होता है। जल का होता है, बिल्कुल सही बात है। यहां पर हम लोग बात करेंगे कि साहब किसका होता है, जल का होता है, सोडियम क्लोराइड का होता है, लेकिन ग्लूकोज का नहीं होता, पोटेशियम का नहीं होता, यूरिया का नहीं होता। तो सही आंसर होगा एक नंबर। अगला प्रश्न है, मानव में एडिनिन और ग्वेनिन के उपापचय के अपशिष्ट किस पदार्थ के रूप में उत्सर्जित होते हैं? तो देखिए अगर मानव के अंदर यहां पर एडिनिन और क्या बन रहा है आपका ग्वेनिन, तो ग्वेनिन के उपापचय के परिणाम स्वरूप चाहे मानव हो, यहां पर एडिनिन और ग्वेनिन का यदि उपापचय होगा तो यहां पर सिंपल सी बात है कि यहां पर यूरिक अम्ल का निर्माण होगा। यहां पर हम लोग बात कर सकते हैं किसका निर्माण होगा, यूरिक अम्ल का निर्माण होगा। मनुष्य भी अल्प मात्रा में यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करता है। अगला प्रश्न है, मनुष्य का यकृत क्षीण हो जाए, यदि मनुष्य का यकृत, यहां पर अगर हम लोग बात करें कि मनुष्य का जो यकृत है वो यदि कमजोर हो जाए तो इनमें से किसकी मात्रा बढ़ने की संभावना होगी? बहुत सिंपल सी बात है, मनुष्य का यकृत जो है वो आप लोग यहां पर बताएंगे ये अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित करता है। चूंकि यकृत वीक कमजोर हो गया तो यकृत के अंदर अमोनिया यूरिया में परिवर्तित नहीं होगा, ऑर्निथिन साइकिल या क्रेब्स सेंसरी चक्र या यूरिया चक्र नहीं चलेगा। ऐसी परिस्थिति में रुधिर के अंदर आप लोग यहां पर बताएंगे कि अमोनिया की मात्रा अधिक हो जाएगी, तो इसका सही आंसर एक होगा। अगले प्रश्न पर चलें, नाइट्रोजनी एवं अन्य उत्सर्जी पदार्थों का बहिष्कार होता है। देखिए, नाइट्रोजनी अपशिष्ट पदार्थ और अन्य उत्सर्जी पदार्थों का बहिष्कार श्वसन में, श्वसन में नहीं होता, श्वसन में केवल कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन होता है। परिसंचरण में यह भी सही नहीं है, उत्सर्जन में बिल्कुल सही है। तो नाइट्रोजनी अपशिष्ट पदार्थों का बहिष्कार हमेशा एक्सक्रीशन या उत्सर्जन की प्रक्रिया के द्वारा किया जाता है, जिसमें किडनी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। यूरिया किसके विघटन के उत्पाद से बनता है? तो यूरिया, देखिए हम, मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि हम लोग प्रोटीन का सेवन करते हैं, प्रोटीन के टूटने से एमिनो एसिड बनता है, एमिनो अम्ल बनता है, और अमीनो अम्ल का यदि हम डी एमिनेशन कर दें, वी एमिनीकरण कर दें, अगर हम यहां पर एमिनो एसिड का वी एमिनीकरण कर दें तो यहां से क्या होगा, अमोनिया, यहां से NH2 group जो है वो अमोनिया के रूप में बाहर निकलेगा, शेष बचा हुआ एमिनो एसिड का भाग यहां पर क्या बना देगा, कीटो एसिड। और ये अमोनिया जो है वो कहां पर जाएगा, लीवर में। ये लीवर में ही एमिनो एसिड का कैटाबॉलिज्म होता है और लीवर में अमोनिया जो है वो किसमें परिवर्तित होगा, यूरिया में। तो सवाल पूछा है यूरिया किसके विघटन के उत्पाद है, तो एमिनो एसिड के विघटन के कारण अमोनिया बनता है और अमोनिया से यूरिया बनता है। तो उत्पाद यहां पर किसका उत्पाद है, ये एमिनो एसिड का। तो इसका सही आंसर एमिनो अम्ल होगा, फोर आंसर यहां पर राइट होगा। अगले प्रश्न पे चलें। अगला प्रश्न है, मानव के वृक्कों में निस्यंदन दाब कितना होता है? देखिए, निस्यंदन दाब या ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन प्रेशर निकालने का एक फॉर्मूला होता है GHP। फॉर्मूला है GHP। यहां पर अगर हम नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर निकालें, net filtration pressure is equal to glomerular hydrostatic pressure, glomerular द्रवस्थैतिक दाब minus blood colloidal osmotic pressure plus capsular hydrostatic pressure. यदि हम यहां पर देखें ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर की जो वैल्यू है, ये वैल्यू होती है यहां पर हम लोग बताएंगे कि लगभग ये 55 mm ऑफ Hg, मनुष्य की मैं बात कर रहा हूं, माइनस बी कोप की बात करें तो ये वैल्यू लगभग यहां पर बात करें तो 30 और प्लस यहां पर अगर हम लोग इसकी बात करें तो ये इस वैल्यू को हम लोग लेंगे। बी कोप की जो वैल्यू है ये होगी यहाँ पर 20 और प्लस यहाँ पर अगर हम लोग इसकी वैल्यू लें तो ये हो जाएगी आपकी, ये 30 होगी और ये यहाँ पर हम लोग इसको 15 लेंगे। तो ऐसे अगर हम लोग इनका टोटल निकालें तो 55 माइनस ये हो गया 45 is equal to ten. तो 10 mm ऑफ एच जी का वो दाब है जिसके कारण यहां पर किडनी के अंदर फिल्ट्रेशन का काम होता है। Net filtration pressure is equal to glomerular hydrostatic pressure, और इस प्रेशर में से हम माइनस करेंगे किसको, ब्लड कोलोइडल ऑस्मेटिक प्रेशर, रुधिर कोलोइडल परासरण दाब, कैप्सूलर द्रव स्थैतिक दाब, इन दोनों दाब को जोड़कर और यदि जीएचबी में से माइनस कर दिया जाए तो नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर, हमारे पास में नेट निस्यंदन दाब का मान जो है वो 10 आता है। ऑप्शन को चेक करते हैं, 70 गलत, यहां पर दिया हुआ है 70, ये गलत है। 55 mm ऑफ एच जी ये भी गलत है। 10 से 15 mm ऑफ एच जी ये पूर्णतया सही आंसर है, और ये फो-, आपका फोर्थ जो ऑप्शन है ये भी गलत है, तो यहां पर सही आंसर होगा थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, मूत्र की मात्रा का नियंत्रण कौन करता है? देखिए एक बहुत सीधी सी बात है, मैंने पिछली बार एंडोक्राइन सिस्टम लिया था, उसके अंदर भी मैंने इस तरह के क्वेश्चन सॉल्व करवाए थे कि मूत्र की मात्रा का नियंत्रण जो है वो दो हार्मोन करते हैं, एक तो एडीएच हार्मोन, दूसरा होता है एल्डोस्टेरोन हार्मोन। तो एल्डोस्टेरोन हार्मोन जो है वो सोडियम और क्लोराइड के पुनर्अवशोषण को मेंटेन करेगा, यानी कि सोडियम आयन के पुनर्अवशोषण को बढ़ाएगा, क्लोराइड आयन के पुनर्अवशोषण को बढ़ाएगा और पोटेशियम आयन के उत्सर्जन को बढ़ाता है, यानी कि रुधिर में सोडियम की मात्रा को बढ़ाएगा, पोटेशियम की मात्रा को कम करेगा। दूसरा आपका जो एडीएच हार्मोन है ये जल के पुनर्अवशोषण के लिए उत्तरदायी होता है, इसलिए यहां पर देखते ही पता लग गया पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है, एडीएच भी सही है लेकिन एल्डोस्टेरोन भी आएगा, इसमें एल्डोस्टेरोन है तो ऑप्शन 2 और 3 तो हो नहीं सकते, सही ऑप्शन क्या हो गया 1। एडीएच होगा, एल्डोस्टेरोन होगा, लेकिन टेस्टोस्टेरोन जो है ये टेस्टिस से रिलेटेड हो गया, ये वृषण से संबंधित हार्मोन हो गया, ये नर हार्मोन है जो नर के अंदर नर प्रजनन तंत्र के विकास के लिए उत्तरदायी है, शुक्राणु के परिपक्वन और निर्माण के लिए उत्तरदायी है। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन मनुष्य के द्वितीयक लैंगिक लक्षणों के लिए उत्तरदायी है, इसलिए यहां पर सही आंसर होगा 1। अगले प्रश्न पे चले।
अगला प्रश्न है, डाईयूरेसिस में क्या होता है? देखिए डाईयूरेसिस का मतलब क्या है? शरीर से जल की हानि। अब शरीर से जल की हानि कैसे होगी? मूत्र के द्वारा होगी। यानी कि डायूरेसिस की क्रिया में क्या होगा? यहां पर जल शरीर से अधिक मात्रा में बाहर निकलेगा, तो जल निकलने का मतलब शरीर से मूत्र का ज्यादा बाहर निकलना, तो मूत्र की ग्लूकोज का उत्सर्जन बढ़ जाएगा, गलत। ग्लूकोज का उत्सर्जन कब बढ़ेगा? जब शरीर के अंदर इंसुलिन की कमी हो। इंसुलिन की कमी होगी तो रुधिर में ग्लूकोज बढ़ेगा, रुधिर से ग्लूकोज कहां पर आएगा? यूरिन में, यूरिन के थ्रू शरीर से, यूरिन के द्वारा क्या नाम है, किडनी में, किडनी से यूरिन के द्वारा शरीर से बाहर चला जाएगा। मूत्र की मात्रा घट जाती है, ये गलत है। विद्युत अपघटनी संतुलन बिगड़ जाता है, ये भी गलत है। सही आंसर होगा मूत्र की मात्रा बढ़ जाती है। अब अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, रक्त में एडीएच हार्मोन की कमी हो जाए तो क्या होगा? देखिए एडीएच हार्मोन की कमी कब हो सकती है? जब कोई व्यक्ति चाय, कॉफी, अल्कोहलिक पेय पदार्थों का सेवन करे। यदि कोई व्यक्ति चाय, कॉफी, अल्कोहलिक पेय पदार्थों का सेवन करता है तो उस व्यक्ति के अंदर एडीएच हार्मोन की कमी हो जाती है। और अगर शरीर में एडीएच हार्मोन की कमी हो जाएगी तो यहां पर हम लोग बताएंगे कि शरीर के अंदर जल का पुनर् अवशोषण जो है वो कम होगा, और जल का यदि पुनर्अवशोषण कम होगा तो सिंपल सी बात है यहां पर मूत्र जो है वो तनु होगा, यानी कि मूत्र की सांद्रता बढ़ जाएगी, मूत्र की मात्रा बढ़ जाएगी। तो यहां पर हम बता सकते हैं मूत्र की मात्रा बढ़ जाती है। यहां पर अगर हम लोग बात करें तो पहला आंसर जो है वो बिल्कुल सही है, मूत्र की मात्रा घट जाती है गलत, पीएच गलत, you urochrome का स्रावण बढ़ जाता है गलत। पहला ऑप्शन पूर्णतया सही है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। वृक्क नलिकाओं के दूरस्थ कुल्लित भाग से मुख्यतः किसके आयनों का पुनर्अवशोषण होता है? ये चीज मैं पहले भी आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं। यहां पर सोडियम और क्लोराइड आयन का होता है, ग्लूकोज का नहीं होता, यूरिया का नहीं होता। जल से यहां पर हम लोग किसकी बात कर रहे हैं? आयनों का। यहां पर हम आयनों की बात कर रहे हैं, क्योंकि जल आयनों के रूप में नहीं है, जल आयनों के रूप में अवशोषित नहीं होता, जल तो पूरा का पूरा अणु के अणु रूप में अवशोषित होता है। तो सही आंसर होगा क्लो सोडियम क्लोराइड। अगला चलें, पक्षी यूरिकोटिलिक होते हैं। मैंने पूर्व में भी मैं बात कर चुका हूं कि पक्षियों को शरीर में जल का संरक्षण अधिक करना है, तो ऐसी स्थिति में ये क्या करते हैं, अपना उत्सर्जी पदार्थ अमोनिया से ये यूरिक अम्ल का निर्माण करते हैं, तो जिससे क्या होता है, जल की क्षति नहीं होती। सही आंसर यहां पर होगा दो।
अगला, किस कारण ग्लोमेरुलस से रक्त के प्लाज्मा का बोमन संपुट में निस्यंदन होता है? अभी थोड़ी देर पहले मैंने आप, आप लोगों को बताया था कि ग्लोमेरुलर द्रव स्थैतिक दाब जीएचपी, इस जीएचपी के कारण यहां पर आप लोग बताएंगे कि रक्त के प्लाज्मा का बोमन संपुट में फिल्ट्रेशन होगा, प्लाज्मा छनेगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। यूरिया का संवहन कौन करता है? देखिए यूरिया का संवहन जो है वो ब्लड के द्वारा होगा, और ब्लड में क्या होता है? प्लाज्मा, तो प्लाज्मा के द्वारा होगा। आरबीसी के द्वारा नहीं होता, डब्ल्यूबीसी के द्वारा नहीं होता, लिम्फ के द्वारा नहीं होता, किसके द्वारा होता है? प्लाज्मा के द्वारा होता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है हेनले के लूप में होता है, तो हेनले के रूप में रक्त नहीं होता। मैंने पहले जो क्वेश्चंस बताए थे उनमें आप लोगों को एक डायग्राम बनाकर बताया था। मैंने कहा था आप लोगों को कि जैसे फॉर एग्जांपल के लिए मान लीजिए कि ये नेफ्रॉन है और इस नेफ्रॉन की अगर हम लोग यहां पर बात करें तो नेफ्रॉन में ये अभिवाही अपवाही धमनी, ये ग्लोमेरुलस हो गया, यहां पर आपका ब्लड आएगा। जब ब्लड यहां पर छनेगा तो इसमें ब्लड छनने पर बोमन कैप्सूल की कैविटी में जो यहां पर तरल पदार्थ आता है उसको हम लोग बोलते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट, या जिसको ग्लोमेरुलर निस्यंदक कहते हैं। और ये ग्लोमेरुलर निस्यंदक ही जो है वो यहां पर आप लोग बताएंगे कि नेफ्रॉन के विभिन्न भागों से गुजरता हुआ निकलता है। तो नेफ्रॉन के जब विभिन्न भागों से ये गुजरता है तो यहाँ पर इसे हम ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट या ग्लोमेरुलर निस्यंदक कहते हैं। जब ये ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट संग्रह नलिका भाग में आ जाता है तो ये मूत्र कहलाता है, लेकिन उससे पहले हम लोग क्या बोलेंगे? ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट। तो यहां पर ऑप्शन ये होगा। अगर ये पूछा जाता है यहां पर सवाल कि संग्रह नलिका में होता है तो आपका सही आंसर होता मूत्र। ठीक है, तो ये ध्यान में रखेंगे। अगले प्रश्न पर चलते हैं। रुधिर का परानिस्यंदन होता है। देखिए रुधिर का परानिस्यंदन रुधिर कोशिकाओं में नहीं, उत्तक द्रव में नहीं, कहां पर होता है? बोमन कैप्सूल में होता है। कहां पर होगा? बोमन संपुट में। मूत्राशय में तो मूत्र अस्थायी रूप से संग्रहित रहता है। अगला प्रश्न, वृक्क की संरचना, बहुत सिंपल सा सवाल है कि वृक्क की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक, वृक्क भी कह देते हैं, गुर्दा भी कह देते हैं, इसका सही आंसर आएगा नेफ्रॉन। नेफ्रॉन वृक्क की संरचनात्मक व क्रियात्मक इकाई है। तंत्रिका तंत्र की संरचनात्मक क्रियात्मक इकाई न्यूरॉन है। यकृत की संरचनात्मक व क्रियात्मक इकाई क्या होगी? हिपेटोसाइट। तो यहां पर सही आंसर आएगा वन। अगला प्रश्न, एक स्वस्थ मनुष्य एक दिन में निम्नलिखित में से कितनी मात्रा मूत्र का त्याग करेगा? अप्रोक्सीमेट डेढ़ से दो लीटर। तो यहां पर सही आंसर ढूंढ लीजिए, डेढ़ लीटर।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अंग मनुष्य के उत्सर्जन तंत्र का भाग नहीं है? तो देखिए निम्नलिखित में से कौन सा अंग मनुष्य के उत्सर्जन तंत्र का भाग नहीं है? मूत्र मार्ग, मूत्रवाहिनी भी होता है, गर्भाशय, गर्भाशय नहीं होता, गुर्दा। तो देखिए गुर्दा किडनी, ठीक है ना। अगर हम लोग बात करें, अगर एक सिंपल सी बात देखें कि साहब ये किडनी है, ये जैसे हम लोग बात करें गुर्दे, और ये यहां पर मूत्रनलिका और ये मूत्राशय, तो यहां पर किडनी भी है, यहां पर मूत्र मार्ग भी हो गया, ये यूरेथ्रा, और यहां पर अगर बात करें गर्भाशय भी हो गया, मूत्रवाहिनी भी हो गई, तो कौन सा भाग नहीं होगा? गर्भाशय। गर्भाशय जो है ये मादा प्रजनन तंत्र का भाग होता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। देखिए जब सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है तो यहां पर हम लोग क्या कर सकते हैं, एक एक को देखते हैं। जैसे वृक्क, भाई वृक्क का काम क्या होता है? वृक्क का काम है मूत्र का निर्माण करना। वृक्क का काम क्या है? मूत्र का निर्माण करना। यकृत, यकृत क्या करता है? यूरिया का निर्माण करता है। हमने पहले भी पढ़ा कि भाई यहां पर यकृत क्या करेगा? यूरिया का निर्माण करेगा। स्वेद ग्रंथियां ये कहां पर पाई जाती है? त्वचा में पाई जाती है, ये पसीने का उत्सर्जन करती हैं। तो यहां पर आप लोग बताएंगे फोर्थ। और फेफड़ा जो है वो आप लोग बताएंगे यहां पर CO2 का निष्कासन करता है। तो यहां पर अगर हम लोग बात करें तो इसमें बताएंगे टू नंबर। अब हम ऑप्शन देख सकते हैं कि इसमें तीन एक चार दो, तो थर्ड नंबर का जो ऑप्शन है उसके अंदर ये सब चीजें मैच हो रही है। <coughs> अगर आप और समझना चाहें तो इसको यूं भी देख सकते हैं, वृक्क मूत्र का निर्माण करेगा, यकृत जो है वो यूरिया का निर्माण करेगा, स्वेद ग्रंथियां कहां पर पाई जाती हैं? त्वचा के ऊपर पाई जाती हैं, और फेफड़े जो हैं वो यहां पर आप लोग बताएंगे ये CO2 के निष्कासन में सहायता करते हैं। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर ये 28 था। अब हम अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया हीमोडायलिसिस करते हैं। हीमोडायलिसिस करने के लिए तो यहां पर मनुष्य के शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया की अगर बात किया जाए तो यहां पर हम लोग खून को शुद्धिकरण की प्रक्रिया कहलाती है हीमोडायलिसिस। पहला क्वेश्चन, पहला आंसर ही सही है, ठीक है। अगला, अगला प्रश्न, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। अमीबा, देखिए अगर हम लोग बात करें अमीबा जो है ये अमीबा है, जल के अंदर पाया जाता है। ये अपने शरीर की सामान्य सतह, इसकी सामान्य सतह को कोशिका झिल्ली या प्लाज्मा झिल्ली कहते हैं। ये यहाँ पर जल की सामान्य सतह के द्वारा ये यहाँ पर क्या करेगा, जल के अंदर अमोनिया का उत्सर्जन करेगा। तो यहाँ पर अमीबा का उत्सर्जी पदार्थ, अमीबा कैसा एनिमल है, अमोनोटेलिक। ऐसे जंतु जो अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं अमोनोटेलिक कहलाते हैं। ऐसे जंतु जो यूरिया का उत्सर्जन करते हैं यूरियोटेलिक कहलाते हैं। और ऐसे जंतु जो यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करते हैं यूरिकोटेलिक कहलाते हैं। अमोनोटेलिक का उदाहरण आता है ज्यादातर जलीय जंतु। यूरियोटेलिक का एग्जाम्पल मनुष्य, खरगोश, चूहा। और यूरिकोटेलिक का एग्जाम्पल कीट है, पक्षी हैं, जितने भी सरीसृप या रेप्टाइल्स जिनके अंदर आप स्नैक और लिजार्ड्स की बात कर सकते हैं, वो सारे के सारे यूरिकोटेलिक होते हैं। तो अमीबा उत्सर्जन जो है वो किसके द्वारा करेगा, शरीर की सामान्य सतह के द्वारा। केचुआ, केचुए में उत्सर्जन के लिए नेफ्रिडिया या उत्सर्जिकाएं पाई जाती हैं, नेफ्रिडिया या उत्सर्जिकाएं। झींगा मछली में ग्रीन ग्लैंड, ग्रीन ग्रंथि या हरित ग्रंथियां पाई जाती हैं। और कीट का, अभी थोड़ी देर पहले भी पढ़ा था, कीट का उत्सर्जी अंग, कीट का उत्सर्जी पदार्थ यूरिक अम्ल पढ़ा था। और कीट उत्सर्जन किसके द्वारा करेगा, मेलपीगियन काय। अभी आप लोगों ने देखा होगा कि राजस्थान के अंदर, राजस्थान के अंदर क्या अधिकांश भारत के अधिकांश भागों के अंदर टिड्डी दल ने अटैक किया था और टिड्डी दल को का मूवमेंट हम लोगों ने भी यहां पर देखा था। तो टिड्डी जो है वो एक कीट है, कॉकरोच क्या है, कीट। इनका उत्सर्जी पदार्थ जो है वो क्या, इनका उत्सर्जी पदार्थ तो यूरिक अम्ल होगा और इनका उत्सर्जन का अंग जो है वो मेलपीगी नलिकाएं होंगी। तो हमने जंतुओं को उनके उत्सर्जी अंगों के साथ में मैच किया है। तो इसी के साथ में अपना ये उत्सर्जन तंत्र का जो क्वेश्चन का जो मैं एक प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम आप लोगों के बीच में लेकर आया था, इससे आप लोगों का ये जो चैप्टर है लगभग लगभग आप लोगों का क्लियर हो जाएगा। फिर भी आप एक बार सिक्स्थ, सेवन्थ, एट्थ, नाइन्थ और टेंथ की पुस्तकों का, राजस्थान बोर्ड की पाठ्य पुस्तकों का अध्ययन कर लीजिएगा, जो कि आपके लिए रिट में काफ़ी उपयोगी रहेंगे। और मैंने अधिकांश क्वेश्चंस वहीं से उठाए हैं और ये आपके सिलेबस के पैटर्न के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चंस लिए गए हैं और ये आपके लिए उपयोगी साबित होंगे। और मैं अगली बार मैं आप लोगों के सामने लेकर आऊंगा पाचन तंत्र से संबंधित समस्याएं, पाचन तंत्र के ऊपर बातचीत करेंगे। और भी अगर किसी की ऐसी कोई समस्याएं हों तो कृपया करके आप प्रयास के फेसबुक पेज पर भी अपने क्वेश्चंस डाल सकते हैं, आप लोग टेलीग्राम के ऊपर भी अपने क्वेश्चंस भेज सकते हैं और मैं कोशिश करूंगा कि उनके सॉल्यूशंस इनके माध्यम से आप लोगों को भिजवा दिए जाएं। क्योंकि ये कक्षाएं निःशुल्क हैं और राज्य सरकार भी ऐसा चाह रही है कि सभी विद्यार्थियों को अधिक से अधिक इस कोविड नाइन्टीन के तहत लाभ मिले, तो इसलिए मैं भी अपना।